हाय, तो दोस्तों आज हम बात करेंगे कि Python के अंदर कमेंट्स क्या होते हैं, escape sequence character क्या होते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो मैं चाहता हूं आप पहले जाकर उसे सब्सक्राइब करें। और अगर आप लोगों को मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं, आपकी थोड़ी बहुत भी हेल्प करती हैं, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। तो दोस्तों मैं आ चुका हूँ अपनी डेस्कटॉप स्क्रीन के ऊपर, जहाँ हमने फोल्डर बनाया था Python for absolute beginner. तो मैं इस फोल्डर को राइट क्लिक करके ओपन विद कोड कर देता हूँ ताकि ये folder Visual Studio Code ID के अंदर खुल जाए। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हो ये कोड आईडी मेरे उस फोल्डर के अंदर ओपन हो चुका है Python for absolute beginner. तो यहाँ पे हमने जो लास्ट टाइम फाइल क्रिएट करी थी हेलो वर्ल्ड, तो वही फाइल इसने ओपन कर दी और नीचे इसने मुझे टर्मिनल दिखा दिया, टर्मिनल जहाँ पर हमें अपना कोड रन होता हुआ दिखेगा। तो मैं इस टर्मिनल को क्लोज कर देता हूँ और यहाँ से मैं इस फाइल को भी क्लोज कर देता हूँ। और जल्दी से हम अपनी एक नई फाइल क्रिएट कर लेते हैं और नई फाइल का मैं यहाँ पे नाम दूंगा ट्यूट थ्री। क्यों गाइस? क्योंकि आज हमारी Python प्रोग्रामिंग की एब्सोल्यूट बिगिनर की जो सीरीज थी उसकी आज तीसरी वीडियो है। तो हम यहाँ पे इस फाइल का नाम दे देते हैं tut three dot P Y. Dot P Y क्या है? इस फाइल की एक्सटेंशन है। Then उसके बाद जैसे ही मैंने यहाँ पे एंटर करा तो हमारी फाइल यहाँ पे ओपन होके आ गई। तो गाइस बिना टाइम को वेस्ट करते हुए मैं आपको समझाता हूँ कि कमेंट्स क्या होती है। तो गाइस ध्यान से सुनना कि अगर मैं इस फाइल के अंदर प्रोग्रामिंग कर रहा हूँ और प्रोग्रामिंग के अंदर मैंने यहाँ पे 50 लाइन का कोड लिख दिया है और उस 50 लाइन में से एक लाइन ऐसी है जो कि मुझे आप लोगों को बतानी है कि वो लाइन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इस प्रोग्राम के लिए। आप खुद सोचो कि मैंने आपको यहाँ पे प्रोग्रामिंग करके उस फाइल को दे दिया, फाइल को देने के बाद अगर मैं आपके सामने होता तो मैं खुद से बता सकता था कि ये वाली लाइन इंपॉर्टेंट है। लेकिन अगर आप मेरे साथ नहीं हो या फिर मैं किसी और को फाइल दे रहा हूँ और मैं उसे बताने के लिए वहाँ पे अवेलेबल नहीं हूँ कि ये वाली लाइन इंपॉर्टेंट है, तो मैं किस तरीके से उसे explain करूंगा कि ये लाइन इंपॉर्टेंट है। फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पे लिखा print this is my first line, ठीक है गाइस। तो ये मैंने यहाँ पे एक लाइन ले ली है एग्जांपल के तौर पर और ये लाइन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और मुझे यहाँ पे बताना है किसी को फाइल देकर कि ये लाइन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो मैं तो वहाँ पे अवेलेबल नहीं हूँगा, तो उसके लिए मैं यहाँ पे क्या कर सकता हूँ, अगर मुझे उसे बताना भी है तो मैं इसी लाइन के ऊपर लिख भी सकता हूँ कि this line is important, ठीक है गाइस। लेकिन मैंने यहाँ पे लिख तो दिया this line is important, मैंने फाइल को सेव करा, फाइल को सेव करने के बाद यहाँ पे मैंने इसे रन करा, तो रन करने के बाद यहाँ पे देखो कि this line is important, तो इसने इसे मुझे यहाँ पे क्या दे दिया, इनवैलिड सिंटैक्स। Python क्या करता है कि अगर आप यहाँ पे कोई भी ऐसे ही लाइन लिख देते हो, यहाँ पे हमने लाइन लिखी थी वो, वो थी प्रिंट फंक्शन के अंदर, लेकिन यहाँ पे हमने कोई भी फंक्शन नहीं लिखा और इस लाइन को हमने ऐसे ही लिख दिया, तो यहाँ पे हमें क्या दे देगा, एक एरर दे देगा। लेकिन अगर मैं क्या कर देता हूँ, इस लाइन के आगे एक हैश लगा देता हूँ, तो देखिए गाइस, और अब मैं इसे दोबारा रन करता हूँ तो यहाँ पे देखो मुझे इसने कोई एरर नहीं दिया और इसने मेरी यहाँ पे लाइन प्रिंट कर दी। जी हाँ गाइस, तो यही होता है comment कि यहाँ पे हमने लाइन भी लिख दी और उसे दिखा भी दिया कि ये लाइन इंपॉर्टेंट है और यहाँ पे हमें इसने कोई एरर भी नहीं दिया। तो comment लिखने के बाद फायदा क्या होता है, comment का मतलब क्या होता है यहाँ पे? comment का मतलब यही होता है कि आ, अगर अपने फाइल के अंदर कोई भी text वगैरह, कोई भी स्ट्रिंग वगैरह लिखना चाहते हो और आप चाहते हो कि python का इंटरप्रेटर उस चीज को इग्नोर कर दे, तो आप उसे क्या बना सकते हो, comment बना सकते हो। जी हाँ गाइस, तो ये तो था सिंगल लाइन comment कि अगर हमें यहाँ पे एक लाइन को comment करना है तो आप यहाँ पे हैश लगा के इसे यूज करोगे। लेकिन अगर मुझे यहाँ पे मल्टीपल लाइन comment करनी है, फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, तो मैंने यहाँ पे तीन लाइनें लिखी हैं। अब इन तीन लाइनों को मुझे एक साथ comment करना है, तो मैं क्या बार बार यहाँ पे हैश लगाऊंगा? नहीं गाइस। तो मल्टी लाइन comment के लिए हम यहाँ पे यूज करते हैं ट्रिपल कोट, और मैं इसके ट्रिपल कोट को यहाँ पे नीचे जाके क्लोज भी करूंगा। Then उसके बाद अब अगर मैं यहाँ से इसे सेव करता हूँ तो सेव करने के बाद यहाँ पे हम इसे रन करते हैं तो हमारा आउटपुट सिर्फ एक ही आएगा, this is my first line. Then उसके बाद आप देख सकते हो कि जो भी हमने comment के अंदर लिखा था वो हमें आउटपुट में शो नहीं कर रहा। तो गाइस ये होता है सिंगल लाइन comment और ये होता है मल्टी लाइन comment. तो इस तरीके से आप अपने python code के अंदर कमेंट्स का यूज कर सकते हो। मल्टी लाइन कमेंट्स लिखने के लिए आप यहाँ पे ट्रिपल कोट्स का यूज करते हो। ट्रिपल कोट को यूज करने के लिए आप यहाँ पे स्टार्टिंग में ट्रिपल कोट लिखोगे, then उसके बाद आप यहाँ पे जो भी आपकी comment वगैरह होगी वो टाइप करके यहाँ पे इस ट्रिपल कोट्स को क्लोज कर दोगे। तो सिंपल से आप लोगों को समझ आ गया होगा कि कमेंट्स क्या होती हैं और कमेंट्स का हम क्यों यूज करते हैं, ठीक है ना। तो अब हम बात करते हैं यहाँ पे एस्केप कैरेक्टर की। अब ये एस्केप कैरेक्टर होते क्या हैं और क्यों हम इनका यूज करते हैं, तो चलिए गाइस मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। तो इसी के नीचे मैं यहाँ पे एक और प्रिंट स्टेटमेंट लिख देता हूँ, प्रिंट, और यहाँ मैं लिखता हूँ, और इसके बाद इसे सेव करते हैं। सेव करने के बाद हमने इसे रन करा, तो रन करने के बाद यहाँ पे देखो हमारा दोनों लाइनों का आउटपुट आ गया, this is my first line, this is my second line. तो इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मैं क्या चाहता हूँ कि मुझे यहाँ ये जो लाइन है वो यहीं पर चाहिए, मतलब इसी के बराबर में चाहिए, यहाँ पे ये नेक्स्ट लाइन में नहीं आना चाहिए। तो हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे प्रिंट स्टेटमेंट के अंदर कॉमा लगा के यहाँ पे एक एंड लिखेंगे और एंड लिखने के बाद हम यहाँ पे सिंगल कोट्स लगा देंगे। सिंगल कोट्स या डबल कोट्स जो दोनों में से कुछ भी यूज कर सकते हो आप। मैंने यहाँ पे सिंगल कोट्स यूज करा है। Then उसके बाद हम इसे दोबारा से रन करेंगे तो यहाँ पे देखिए गाइस, तो ये हमारा मतलब तो इसने हमें दोनों लाइनों को एक ही लाइन के अंदर प्रिंट कर दिया। लेकिन मैं यहाँ पे क्या चाहता हूँ कि मुझे ये दोनों, दोनों लाइनें एक ही लाइन के अंदर तो चाहिए, लेकिन इनके बीच में थोड़ा स्पेस चाहिए। यहाँ तो सिंगल स्पेस आ रहा है, लेकिन मैं एक टैब के बराबर स्पेस देना चाहता हूँ। तो जी हाँ गाइस, तो अगर मुझे इसके अंदर टैब के बराबर स्पेस देना है तो टैब के बराबर स्पेस देने के लिए मैं यहाँ पे लिखूंगा बैक स्लैश टी।
तो बैक स्लैश टी जैसे ही मैं लिखूँगा यहाँ पे और इसे फ़ाइल को रन कराऊँगा। तो फ़ाइल को रन कराने के बाद आप लोग देख सकते हो तो यहाँ पे एक टैब के बराबर स्पेस आ गया। तो जी हाँ गाइस, यही होते हैं आपके एस्केप कैरेक्टर। तो इसी तरीके से अगर आप यहाँ पे स्लैश टी की जगह स्लैश एन लगा देते हो और इसे सेव कर देते हो तो ये क्या करेगा, इसे नेक्स्ट लाइन में ही प्रिंट कराएगा, जो कि बाय डिफ़ॉल्ट प्रिंट फ़ंक्शन के साथ स्लैश एन ही लग के आता है। तो आपको समझ आया होगा कि एस्केप कैरेक्टर क्या होते हैं। लेकिन अब अगर मैं क्या करता हूँ कि मैं दो दो प्रिंट स्टेटमेंट ना लगा के एक ही प्रिंट स्टेटमेंट लगाऊँ तो देखिए गाइस मैंने यहाँ पे दो प्रिंट स्टेटमेंट हटाकर एक ही प्रिंट स्टेटमेंट कर दिए। और अब अगर मैं अपने कोड को रन करता हूँ तो देखते हैं क्या दिखता है इसमें हमें आउटपुट। तो इसने क्या करा, नॉर्मल से एक ही लाइन यहाँ पे हमें प्रिंट हो गई, this is my first line, this is my second line. लेकिन मैं क्या चाहता हूँ कि प्रिंट स्टेटमेंट तो एक ही रहे, लेकिन फिर भी ये क्या हो, this is my second line नीचे आए। तो हम यहाँ पे भी एस्केप कैरेक्टर का यूज कर सकते हैं। स्लैश एन लगाएँगे हम यहाँ पे और उसके बाद इसे सेव करेंगे। सेव करने के बाद जैसे ही मैं इसे यहाँ पे रन करूँगा तो यहाँ पे देखो guys, this is my first line, first यहाँ पे आ गई और this is my second line उसी के नीचे आ गई। क्यों आ गई उसी के नीचे? क्योंकि हमने स्लैश एन का यूज करा था। और यहाँ पे थोड़ा बहुत स्पेस आ रहा है क्योंकि हमने यहाँ पे स्पेस दे रखा है। तो हम स्पेस को हटा देते हैं और इसे सेव कर देते हैं। सेव करने के बाद हम इसे रन कर देते हैं। तो यहाँ पे देखो ये दोनों लाइन आपस में एक दूसरे के नीचे आ गई, मतलब एक दूसरे से अलग होके आ गई। फर्स्ट लाइन हमारी पहले पहले आ गई और सेकंड लाइन हमारी उसके नीचे आ गई। आई होप गाइज आपको comment समझ आ गया होगा और comment का यूज किस लिए करते हैं वो भी आप लोगों को समझ आ गया होगा। उसके साथ साथ आपको एस्केप कैरेक्टर के बारे में भी पता लग गया होगा कि एस्केप कैरेक्टर क्या होते हैं। लेकिन उसके साथ साथ मैं आपको एक एग्जांपल और दिखाता हूँ यहाँ पे। तो उसी तो उसके लिए मैं यहाँ पे एक और बार प्रिंट स्टेटमेंट का यूज कर लेता हूँ। तो प्रिंट स्टेटमेंट का यूज करने के बाद मैं क्या चाहता हूँ कि मैं इसके अंदर किसी फाइल की लोकेशन लिखूँ या फिर किसी डायरेक्टरी की लोकेशन लिखूँ। तो मैंने यहाँ पे टाइप करा सी ड्राइव, सी ड्राइव के बाद मैंने यहाँ पे बैक स्लैश लगा दिया। बैक स्लैश लगाने के बाद मेरा एक फोल्डर है यहाँ पे तालिब नाम का। तो गाइस जैसे कि मैंने यहाँ पे दिया कि सी ड्राइव स्लैश तालिब, देन उसके बाद ये क्या लिखा है, मैंने एक पाथ लिखा है कि सी ड्राइव के अंदर तालिब। लेकिन अगर मैं इसे रन करता हूँ फाइल को, तो फाइल को रन करने के बाद हम देखते हैं यहाँ पे आउटपुट क्या आता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि सी ड्राइव आया, कोलन आया, कोलन आने के बाद यहाँ पे हमें क्या दे दिया, एक टैब का स्पेस दे दिया। लेकिन हम क्या चाहते थे, यहाँ पे ये पूरा पाथ लिखा हुआ है। तो अगर आपको इसी तरीके से यहाँ पे पूरा पाथ को यूज करना है, एस्केप कैरेक्टर को इग्नोर करना है, तो आप यहाँ पे यूज करोगे डबल स्लैश का। और डबल स्लैश को जैसे ही आप यहाँ पे यूज करते हो और इसे अगेन रन करते हो तो आपका आउटपुट यहाँ पे सेम आएगा जो भी आप यहाँ पे लिखवाना चाहते थे। तो डबल स्लैश क्या करता है, आपके एस्केप कैरेक्टर को इग्नोर करता है। तो इसी तरीके से अगर मैं यहाँ पे लिखना चाहता हूँ print learn with H K R is my YouTube चैनल, ठीक है ना। देन उसके बाद जैसे ही मैंने इसे लिखा, लिख कर मैंने इसे सेव करा, सेव करा के मैंने इसे रन करा। तो रन कराने के बाद इसने मुझे यहाँ पे आउटपुट दे दिया learn with H K R is my YouTube channel. लेकिन मैं क्या चाहता हूँ कि ये जो LEARNwithhkr है ये इन्वर्टेड कॉमास के अंदर लिखा हुआ है। तो चलिए देखते हैं हम यहाँ पे इसे इन्वर्टेड कॉमास के अंदर करके देखते हैं क्या होता है। तो जैसे ही मैंने इसके यहाँ पे आगे पीछे इन्वर्टेड कॉमास लगाए, इन्वर्टेड कॉमास लगाने के बाद मैंने इसे सेव करा, सेव करने के बाद मैंने इसे रन करा। तो रन करने के बाद मेरे पास यहाँ पे एक आता है एरर। तो यहाँ पे ये क्या दे रहा है, यहाँ अभी भी मुझे क्या दिखा रहा है, इनवैलिड सिंटैक्स, क्योंकि हमने यहाँ तो सबसे पहले इसके बाहर इन्वर्टेड कॉमास यूज कर रखे हैं। अगर मुझे इसके अंदर इन्वर्टेड कॉमास को यूज करना है तो मैं यहाँ पे लगाऊंगा एक बैक स्लैश, और इधर भी मुझे क्या लगाना पड़ेगा, एक बैक स्लैश। तो मैं इसे सेव करूंगा। तो सेव करने के बाद हम इसे रन करेंगे तो अब आप देख सकते हो यहाँ पे LEARNwithhkr जो कि किसके अंदर आया है, इन्वर्टेड कॉमास के अंदर। तो गाइज इसी तरीके से आप एस्केप कैरेक्टर का यूज कर सकते थे। अगर आप कोई पाथ वगैरह लिखते हो और वहां पर आप एस्केप कैरेक्टर को इग्नोर करना चाहते हो तो आप डबल स्लैश का यूज कर सकते थे। देन इसी के साथ साथ अगर आपको इन्वर्टेड कॉमास के अंदर ही अगर आपको इन्वर्टेड कॉमास यूज करने हैं तो आप यहाँ पे बैक स्लैश लगा के यूज कर सकते हो। तो अगर आपको ये पता करना है कि कितने टाइप के एस्केप सीक्वेंस होते हैं python के अंदर, तो आप सिंपल से इस वेबसाइट के ऊपर विजिट कर लेना और इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो यहाँ पे सारे टाइप के आपको एस्केप सीक्वेंस कैरेक्टर मिल जाएंगे। और वीडियो देखने के बाद यार comment ज़रूर किया करो, इससे मुझे भी पता लगता है कि आप लोगों को वीडियोस कैसी लगी। अगर आपको वीडियोस अच्छी लगती है तो प्लीज़ बताया करो मुझे कि वीडियोस अच्छी है, और अगर बुरी भी लगती है तो आप बुरा comment भी कर सकते हो। गाइज मैं ये नहीं बोल रहा कि आप अच्छी ही comment करो, इससे क्या होगा कि मुझे अपने अंदर इम्प्रूवमेंट करने का एक मौका मिलेगा, कि मेरे, मुझे एक फीडबैक मिलेगा कि मैं किस तरीके से आप लोगों को समझा पा रहा हूँ। अगर मैं सही से आप लोगों को चीज़ें नहीं समझा पा रहा तो मैं उससे क्या करूँगा, थोड़ा और बेटर करने की कोशिश करूँगा। तो इसी के साथ हम अपनी वीडियो को कंप्लीट करते हैं। Okay guys, bye bye, thank you.